हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप काफ़ी अच्छे होंगे। अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ghatna chakra bpsc पूर्वावलोकन सामान्य अध्ययन की ये बुक है और ये बुक जो है बिल्कुल न्यू बुक है और इसके अंदर जो है वर्ष 2023 तक यानी न्यू अपडेट के लिए ये बुक आई हुई है वर्ष 2023 के लिए। इसके अंदर जो है उन्नीस सौ बिरानवे से लेकर 2022 तक यानी अड़तीसवीं bpsc से लेकर सड़सठवीं bpsc तक के पेपर को इसके अंदर इंक्लूड किया गया है और ये पेपर जो है ये पूरा सब्जेक्ट वाइज मोड में ये पेपर होता है। आप स्क्रीन के ऊपर आप अपने देख सकते हैं ये पूरा का पूरा पेपर जो है ये सब्जेक्ट वाइज मोड में है। जैसे भारतीय इतिहास हो गया, राज्य व्यवस्था हो गया, भूगोल हो गया, अर्थव्यवस्था हो गया, सामान्य विज्ञान हो गया, ये सारे पेपर का वीडियो जो है मैं यहाँ तक जो है जितना भी वीडियो है ये सारा वीडियो जो है मैं अपने चैनल पे फास्ट रिवीजन मोड में इसका वीडियो बनाकर अपने चैनल पे मैंने अपलोड कर रखा है। अगर आप इन वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप इन वीडियो को देखिए। ये वीडियो जो है आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वीडियो को अंत तक देखा कीजिएगा और एक लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। अभी जो मैं आपके साथ स्टार्ट करने जा रहा हूं वो है बिहार राज्य संबंधित प्रश्न और इसके अंदर जो है सबसे पहले बिहार का भूगोल हम लोग देखेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन बिहार का भूगोल। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या फिर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ अपने चैनल पे उसका इन्फॉर्मेशन जो है तुरंत आपको मिल जाए। और वीडियो को अंत तक देखा कीजिए और एक लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं बिहार राज्य संबंधित प्रश्न और यहाँ है बिहार का भूगोल। तो चलिए हम लोग बिहार के भूगोल का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार के निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा जो है ये भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है। तो खड़गपुर की पहाड़ी जो है ये भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है। अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ा डिस्क्रिप्शन की बात कर लेते हैं डिटेल्स की, तो खड़गपुर पहाड़ियाँ जो है ये धरवार क्रम की है और जो जबकि रोहतास की जो पठार है ये विंध्यन क्रम की है। ये जो हमारा खड़गपुर की पहाड़ियाँ हैं ये धरवार क्रम की पठारी है और रोहतास का जो पठार है ये हमारा विंध्यन क्रम की है। अगर हम लोग उत्तर पश्चिम पहाड़ियाँ की बात कर लेते हैं तो ये शिवालिक हिमालय की भाग है जो तृतीयक क्रम की है तथा उत्तर गंगा के मैदान की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो ये हमारा नवीनतम है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जुलाई 2019 में बिहार में महापाषाणिक स्थान यानी मेगालिथिक साइट के पहले प्रलेखन के लिए विशेषज्ञों ने निम्नलिखित में से किस जिले का दौरा किया था? तो इन्होंने कैमूर का दौरा किया था। उस टाइम के लिए ये, ये करंट का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला जो है धरवार भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? तो यहाँ पे अगर हम लोग रोहतास की बात करते हैं तो रोहतास जो है ये धरवार भूस्तरीय रचना वाला जिला नहीं है। रोहतास जो है ये दक्षिण पश्चिम बिहार का भाग है और इस क्षेत्र में जो है ये विंध्यन क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। अगर हम लोग भूस्तरीय रचना वाले जिला की बात करते हैं तो ये मुंगेर है, जमुई है, नवादा है, ये हमारा जो है भूस्तरीय रचना वाला जिला है जो हमारे मैप में यहाँ पे पाया जाता है। अगर हम लोग रोहतास की बात करते हैं तो वो हमारे मैप में यहाँ पे पाया जाता है, आप देख सकते हैं। और ये जो है विंध्यन प्रकार की चट्टाने के अंदर पाई जाती हैं। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि बिहार के निम्न जिलों में से किस जिले में पीडमोंट स्वैप मिट्टी पाई जाती है? तो बिहार में जो मिट्टी पाई जाती है उसकी हम लोग तीन प्रकार की मिट्टियां बिहार के अंदर पाई जाती हैं। और पहला है पीडमोंट्स, दूसरा है तराई मिट्टी और तीसरा है गंगे जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। तो आइए हम लोग पीडमोंट्स के बारे में देखते हैं। पीडमोंट्स जो होती है ये दलदल मिट्टी होती है जो पश्चिमी चंपारण जिले के पश्चिमोत्तर भाग में पाया जाता है। अगर हम लोग मैप यहाँ पे हम लोग देखते हैं तो ये हमारा है पश्चिमी चंपारण जिला और पश्चिमी चंपारण जिले के जो पश्चिम भाग में जो मिट्टी पाई जाती है ये हमारा है पिडमोंट मिट्टी, मतलब ये ईस्ट साइड में पाया जाता है पूरा, यानी यूपी बॉर्डर से पूरा सटा हुआ जो है ये हमारा पिडमोंट मिट्टी यहाँ पे पाई जाती है। अगला अगर हम लोग बात कर लेते हैं तराई मिट्टी का, तो तराई मिट्टी जो है ये हमारा नेपाल है, यहाँ पे ये हमारा नेपाल है और ये पूरा नेपाल से जो चिप आ, आ, हमारा जो राज्य जो हमारा जिला लगा हुआ है नेपाल से, जो हमारा जिला लगा हुआ है बिहार राज्य का जो जिला लगा हुआ है नेपाल से, तो यहाँ पे जो मिट्टी पाई जाती है ये तराई मिट्टी पाई जाती है। अगर हम लोग यहाँ पे तराई मिट्टी की बात करते हैं जो नेपाल की सीमा के साथ जो उत्तरी भाग में पाई जाती है ये तराई मिट्टी पाई जाती है। और गंगा जलोढ़ मिट्टी की बात करते हैं तो ये तो आप जानते ही हैं, जो गंगा के जो मैदानी भाग है उसमें जो मिट्टी पाई जाती है वो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। और जलोढ़ मिट्टी जो होती है ये दो प्रकार की होती है, बांगर और खादर, यानी नई जलोढ़ मिट्टी और पुरानी जलोढ़ मिट्टी। अगला क्वेश्चन जो है कह रहा है कि ब्रह्मा योनि हिल बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ब्रह्मा योनि हिल जो है बिहार के गया जिले में स्थित है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रह्मा योनि हिल जो है बिहार के गया जिले में स्थित एक पवित्र पहाड़ी है। और ये फल्गु नदी के गया जिला जो है ये कहाँ पे है? फल्गु नदी के तट पर अवस्थित है, आप इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुआ के पास गंगा में मिलती है? तो पुनपुन जो है, पुनपुन पुनपुन जो है ये छोटा नागपुर पठार से निकलकर यानी पलामू झारखंड से निकलकर बिहार के औरंगाबाद जिले में प्रवेश करती है और पटना जिले के फतुआ के समीप गंगा में मिल जाती है। अगर हम लोग पुनपुन की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो पुनपुन जो है ये फतुआ के पास गंगा में मिलती है और पुनपुन की जो सहायक नदी है ये मोरहर और दरगाह जो है ये पुनपुन की सहायक नदी है। पुनपुन जो है बिहार के अंदर अगर प्रवेश करती है तो वो औरंगाबाद जिले में प्रवेश करती है। बिहार के निम्न प्रशासनिक विभागीय जोरों में से किस जोरों से गंगा नदी नहीं बहती है? तो ये कोशी और मगध से गंगा नदी नहीं बहती है, बाकी से गंगा नदी बहती है। इसका डिस्क्रिप्शन जो है हम अगले क्वेश्चंस में देख रहे हैं। बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है? तो गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या जो है ये बारह है और ये जिला यहाँ पे अवस्थित है। आप देख सकते हैं सारण है, बक्सर है, भोजपुर है, पटना है, वैशाली है, समस्तीपुर, बेगूसराय, लखीसराय, मुंगेर, खगड़िया, भागलपुर और कटिहार। यानी गंगा जो है ये बक्सर में प्रवेश करती है, बक्सर में, और कटिहार से निकल जाती है। तो इन दोनों चीज को भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? तो गंगा नदी जो है पटना में सबसे लंबी है जो निन्यानवे किलोमीटर है, और दूसरा जो है ये भागलपुर में सबसे लंबा है जो संतानवे किलोमीटर है दूसरे स्थान पे। गंगा नदी जो है बारह जिलों से होकर गुजरती है। ये आपने ऊपर के क्वेश्चंस में भी पढ़ा है और यहाँ भी आप देख लीजिए एक बार। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली कौन सी नदी है? तो ये सारी नदी जो है ये उत्तर से दक्षिण के तरफ प्रवाहित होती है। ये सारी नदी जो है बागमती हो गया, कमला हो गया, कोसी हो गया, गंडक हो गया, ये सब उत्तर से दक्षिण के तरफ प्रवाहित होने वाली नदी है। तो इसका हो जाएगा उपयुक्त ई। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तर बिहार की जलवायु किससे प्रदर्शित की जा सकती है? तो सी डब्ल्यू जी से उत्तर उत्तर बिहार की जलवायु को प्रदर्शित की जाती है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं सी डब्ल्यू जी से प्रदर्शित किया जाता है बिहार के जलवायु को। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? तो इसका जो है डिस्क्रिप्शन अगर हम लोग देख लेते हैं तो बेहतर होगा। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि जो बिहार कृषि जलवायु क्षेत्र है ये भाग चार के अंदर आता है। बिहार कृषि जलवायु क्षेत्र जो है ये भाग चार में आता है, जिसे हम लोग मध्य गंगा का मैदानी क्षेत्र भी कहा जाता है। इसे बिहार कृषि जलवायु क्षेत्र जो है ये भाग चार में आता है और इसे जो है मध्य गंगा का मैदानी क्षेत्र कहा जाता है। और इसको जो है ये तीन उप क्षेत्र में इसका डिवीजन किया गया है। पहला जो है ये उत्तर पूरब का क्षेत्र जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, उत्तर पूरब का क्षेत्र इन्होंने दिया है, उत्तर पश्चिम का क्षेत्र इन्होंने दिया है, दूसरा जो है उत्तर पश्चिम जलोढ़ मैदान, और तीसरा जो है ये दक्षिण बिहार जलोढ़ मैदान का क्षेत्र हो जाता है। दक्षिण बिहार जलोढ़ मैदान का जो क्षेत्र हो जाता है इसको भी दो भाग में वर्गीकृत किया गया है। तो पहला भाग जो है ये उत्तर पूर्व है, सॉरी।
पहला भाग जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दक्षिण पूर्व है और दूसरा जो है ये दक्षिण पश्चिम में वर्गीकृत किया गया है दक्षिण बिहार जलोढ़ मैदान को। तो उत्तर पूर्व की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो उत्तर पूर्व के अंदर जो है ये आठ जिले हैं और उत्तर पश्चिम जोन में जो है बारह जिले हैं। देखिए उत्तर पश्चिम जोन में कितने जिले हैं? उत्तर पश्चिम जोन में जो है बारह जिले हैं और उत्तर पूर्व जोन में जो है आठ जिले हैं। आप इसको ध्यान में रखिएगा। और ये जो दोनों है दक्षिण पूर्व और दक्षिण पश्चिम, ये किसका भाग है? ये दक्षिण बिहार जलोढ़ मैदान का भाग है। तो दक्षिण पूर्व और दक्षिण पश्चिम के अंदर जो है कितने कितने जिले हैं? इसके अंदर जो है सत्रह जिले हैं। इसके अंदर जो है टोटल सत्रह जिले हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सत्रह जिले हैं। और दक्षिण पूर्व में छह जिले हैं। दक्षिण पूर्व में कितने जिले हैं? छह जिले हैं। और दक्षिण पश्चिम के अंदर जो है ग्यारह जिले शामिल हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दक्षिण पूर्व में छह जिले हैं और दक्षिण पश्चिम में जो है ये ग्यारह जिले हैं। तो सबसे अधिक जिला यहाँ से हमसे पूछ रहा है, कह रहा है कि बिहार के बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिम जिला। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि मुजफ्फरपुर, दरभंगा, चंपारण जिलों में कौन सी मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है। अभी हम अभी हम आपको बताएं कि जलोढ़ मिट्टी जो है पाई जाती है, तो कौन सी जलोढ़ मिट्टी होगी? प्राचीन या फिर नवीन। अभी आप देखते हैं कि बिहार में बाढ़ के कारण जो है bpsc का एग्जाम टल गया है। तो बाढ़ के कारण है, तो बाढ़ जब आता है तो कौन सी मिट्टी लेके आता है? नया मिट्टी लेके आएगा। तो नवीन जलोढ़ मिट्टी जो है इस एरिया में अधिकांश पाया जाता है। मुजफ्फरपुर, दरभंगा, चंपारण जिले में जो है नवीन जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। उसका डिस्क्रिप्शन जो है यहाँ पे यही दिया हुआ है। बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला जो है ये कौन सा है? तो ये है पूर्णिया। पूर्णिया जो है बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला है। अगर हम लोग आर्थिक समीक्षा 2021-22 की बात कर लेते हैं तो भारत के अंदर जो है सर्वाधिक जूट उत्पादन जो है पश्चिम बंगाल राज्य में होता है। अगर हम लोग पश्चिम बंगाल जूट का उत्पादन जो है इतना 79.68% जो है अकेले पश्चिम बंगाल करता है और बिहार जो है ये 10.20% जो है जूट का उत्पादन करता है। अगर हम लोग असम की बात करते हैं तो असम जो है 8.33% जो है जूट का उत्पादन करता है और बिहार का जूट के उत्पादन में दूसरा स्थान है। पहला स्थान जो है पश्चिम बंगाल का है, दूसरा स्थान जो है बिहार का है। आप क्वेश्चन में यहाँ पे देख भी सकते हैं, कह रहा है कि बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला कौन सा है, तो यह है पूर्णिया जिला। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मंडल बांध परियोजना किस की नींव किस नदी पे बनाने के लिए रखी थी? तो देखिए यहाँ पे मंडल बांध परियोजना की बात किया जा रहा है, तो मंडल बांध परियोजना जो है ये उत्तरी कोयल नदी पे, उत्तरी कोयल नदी पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी नींव रखी थी। और उत्तरी कोयल नदी जो है, उत्तरी कोयल नदी ये जो है उत्तरी कोयल नदी जो है ये सोन की सहायक नदी है। तो आप यहाँ पे इसको ध्यान में रखिएगा कि उत्तरी कोयल नदी जो है ये सोन की सहायक नदी है। डायरेक्ट क्वेश्चन जो है एग्जाम्स में आते हैं यहाँ से। अब हम लोग इस क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो हैं, इन्होंने झारखंड के पलामू जिले के मेदिनी नगर में मेदिनी नगर में मंडल डैम परियोजना के सिंचाई एवं पेयजल योजना का शिलान्यास किया और यह परियोजना जो है झारखंड के लातेहार, पलामू और गढ़वा जिले में अवस्थित है। अगर हम इस योजना की बात करते हैं तो इस योजना इस, इस परियोजना का जो निर्माण हो रहा है ये उत्तर कोयल नदी के ऊपर हो रहा है, जो सोन की सहायक नदी है। इस परियोजना से बिहार के औरंगाबाद और गया, आप इसको ध्यान में रखिएगा कि मंडल बांध परियोजना से बिहार के औरंगाबाद और गया और झारखंड के गढ़वा और पलामू जिलों को सिंचाई और पीने की पानी की व्यवस्था की जाएगी। इसको आप ध्यान में रखिएगा, बिहार का औरंगाबाद और गया जिले को। त्रिवेणी नहर किस नदी पर निर्मित है? तो त्रिवेणी नहर जो है ये गंडक नदी पे निर्मित है। यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन भी देख सकते हैं। कैमूर पठार किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कैमूर का जो पठार है ये चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं, कैमूर का पठार जो है ये चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? तो चूना पत्थर के लिए कैमूर का पठार जो है ये प्रसिद्ध है। कैमूर का पठार रोहतास और कैमूर जिले में स्थित है। रोहतास और कैमूर जिले में कैमूर का पठार जो है स्थित है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन जो है एग्जाम्स में पूछ लेता है कि कैमूर का पठार निम्न में से किन जिलों में है? तो रोहतास और कैमूर जिलों में स्थित है। आप इसको ध्यान में रखिएगा, कैमूर का पठार। यह पठार जो है सैल चूना पत्थर और बलुआ पत्थर से निर्मित है। यह भी क्वेश्चन देखा गया है एग्जाम्स के अंदर। जो ये पठार है कैमूर का पठार, ये सैल चूना पत्थर और बलुआ पत्थर से ये निर्मित है। इस पठार के चूना पत्थर के आधार पर बंजारी में सीमेंट के उद्योग है। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है निम्न में से कहाँ पे सीमेंट का उद्योग है? तो बंजारी जो है, बंजारी एक जगह है, यहाँ पे क्या है, सीमेंट का उद्योग है और इसी चूना पत्थर के आधार पे जो है बंजारी के अंदर सीमेंट का उद्योग लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न झीलों में से कौन सी बिहार में स्थित है? तो अनुपम झील जो है ये कहाँ है? ये बिहार में है। सांबर झील की बात कर लेते हैं तो ये राजस्थान में है सांबर झील। और कामा झील जो है, ये कामा झील जो है ये है आपको हरियाणा में। कामा झील जो है ये हरियाणा में है। और सुखना झील जो है ये है आपको चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ के अंदर सुखना झील है। आइए हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। अनुपम झील के बारे में सबसे पहले देखते हैं तो अनुपम झील जो है ये बिहार के कैमूर में स्थित है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि अनुपम झील कहाँ है, तो ये बिहार के कैमूर में स्थित है अनुपम झील। और कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है इसी मतलब ये जो झील है ये कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य की सीमा के अंदर स्थित है। तो आप इसको आप ध्यान में रखिएगा।
कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के कैमूर जिले में स्थित कैमूर पहाड़ी श्रृंखला के बीच उत्तर पश्चिम के सीमा के पास सोन नदी के पश्चिम तट पर भभुआ के निकट स्थित है। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है बिहार का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। सांबर झील की बात करते हैं तो राजस्थान में है सांबर झील, सुखना झील जो है चंडीगढ़ में है सुखना झील, और कामा झील जो है ये हरियाणा के अंदर है। तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है? तो अभी आपको थोड़ा देर पहले मैंने बताया कि हर साल बाढ़ आता है उत्तर बिहार में, तो उत्तर बिहार जो है बाढ़ के लिए प्रसिद्ध है। बिहार के क्षेत्रफल में कुल बोई गई भूमि का प्रतिशत कितना है? तो देखिए बिहार ये जो डाटा है ये 2008 का डाटा है, 2008 के डाटा के हिसाब से था। अभी हम लोग बिहार आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार जो है 2019 के 19-20 में कुल बोई गई भूमि जो है ये बहत्तर सौ छियानवे पॉइंट एट वन हजार हेक्टेयर था, जो कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना है 77.9 प्रतिशत। तो आप इसको नई डाटा को आप याद करके जाइएगा एक बार। बिहार में कोयले का अनुमानित भंडार कितना है? तो देखिए ये जो है बिहार के अंदर जो है कोयले का जो अनुमानित भंडार की यहाँ पे बात कर रहा है, अनुमानित भंडार जो है ये 16 करोड़ टन है, अनुमान लगाया गया है। अनुमानित भंडार मतलब अनुमान लगाया गया। और प्रमाणित भंडार की अगर हम लोग बात करते हैं प्रमाण, तो प्रमाणित भंडार जो है ये शून्य है। तो ये अनुमानित भंडार और प्रमाणित भंडार आप इस दोनों को ध्यान में रखिएगा। बिहार के अंदर जो है कोयले का प्रमाणित भंडार शून्य है और अनुमानित भंडार जो है 16 करोड़ टन है। बिहार में कितना वर्ग मीटर पर वन क्षेत्र है? तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो उसके ऑप्शन में दिए हुए हैं उस डाटा को नहीं, हम इस डाटा को पढ़ कर जाएंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग फटाफट देख लेते हैं इस डाटा को। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 यानी ISFR 2021 के अनुसार जो है बिहार का कुल रिकॉर्डेड वन क्षेत्र जो है ये चौहत्तर सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर है, जो कि बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 7.90 प्रतिशत है। आप इसको ध्यान में रखिएगा। अगर हम लोग उपग्रहीय बात करते हैं, ये उपग्रह उपग्रहीय आंकड़ों के अनुसार जैसे सैटेलाइट के हिसाब से, सैटेलाइट जो हमें डाटा भेजता है उसके हिसाब से अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो बिहार के अंदर जो है वन क्षेत्र जो है तिहत्तर सौ अस्सी पॉइंट सेवन नाइन वर्ग किलोमीटर है, जो हमारे कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 7.84 प्रतिशत है। अगर हम लोग यहीं पे बात कर लेते हैं अति सघन वन क्षेत्र का, तो अति सघन वन क्षेत्र जो है 333.42 वर्ग किलोमीटर है। मध्यम सघन वन की बात करते हैं तो बत्तीस सौ पचासी पॉइंट एट थ्री वर्ग किलोमीटर में है और खुले वन की बात करते हैं तो सैंतीस सौ इकसठ पॉइंट।
किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। अगर हम लोग बात कर लेते हैं बिहार में सर्वाधिक वनावरण क्षेत्र वाले जिले की, तो सबसे अधिक जो है ये भभुआ यानी कैमूर के अंदर है। सबसे अधिक वनावरण क्षेत्र वाला जो जिला है भभुआ कैमूर के अंदर है। और दूसरा नंबर पे आता है पश्चिमी चंपारण और तीसरे नंबर पे आता है रोहतास। यानी सर्वाधिक की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तब। अगर न्यूनतम की बात करते हैं, न्यूनतम वनावरण क्षेत्र क्षेत्र वाले जिले की बात करते हैं तो इसमें है शेखपुरा। शेखपुरा में सबसे कम वन है, उससे थोड़ा सा ज्यादा है अरवल में और उससे थोड़ा सा ज्यादा है जहानाबाद में। अगर हम लोग सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले जिले की बात करते हैं तो भभुआ जो है सबसे अधिक प्रतिशत वाले जिले में भी है, उसके बाद है जमुई, उसके बाद है नवादा। ये तीन तीन का आप पेयर बना के याद कीजिएगा क्योंकि आजकल तीन तीन का पेयर क्वेश्चंस के अंदर पूछा जा रहा है। अगर हम लोग न्यूनतम वनावरण प्रतिशत वाले जिले की बात करते हैं तो शेखपुरा, सिवान और बक्सर है, यानी एसएसबी आप इसको याद कर सकते हैं, शेखपुरा, सिवान और बक्सर न्यूनतम वनावरण प्रतिशत वाले जिला की बात कर रहे हैं। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि बिहार राज्य में कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन क्षेत्र का कितना प्रतिशत है। तो ये क्वेश्चन जो है अभी 2020 में पूछा गया है, लेकिन ये डाटा जो है आप देख रहे हैं चेंज हो चुका है और यहाँ पे 7.84 प्रतिशत हो जाएगा इसका आंसर। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला सबसे अधिक घने पतझड़ वाले वन क्षेत्र से घिरा हुआ है। तो ये पश्चिमी चंपारण जिला जो है, पश्चिमी चंपारण जिला ये सबसे अधिक घने पतझड़ वाले वन क्षेत्र से घिरा हुआ है। देखिए अगर हम लोग बात करते हैं प्रश्नकाल और वर्तमान में तो पश्चिमी चंपारण जो है सबसे अधिक घने पतझड़ वनों से घिरा है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार जो है पश्चिम बंगाल सॉरी पश्चिमी चंपारण में कुल वन जो है ये 904.66 वर्ग किलोमीटर है तथा इसमें से जो है अति सघन यानी घना वन जो है 250 किलोमीटर वर्ग किलोमीटर है और 548.47 इस पे जो है ये मध्यम सघन है। और अगर हम लोग खुले वन की बात करते हैं तो पश्चिमी चंपारण में जो है 105.53 वर्ग किलोमीटर पे खुले वन है। अगला क्वेश्चन के तरफ हम लोग देखें तो निम्नलिखित में से कौन सा शहर जो है बिहार का सबसे पूर्वी भाग में स्थित है। तो कटिहार जो है आप मैप में देखे होइएगा, कटिहार जो है ये यहाँ पे स्थित है, कटिहार है ना। अगर हम लोग अपने बिहार की ऐसे बात कर लेते हैं तो हमारा बिहार जो है कुछ इस टाइप का है, इस टाइप का हमारा बिहार है। तो कटिहार जो है आप यहाँ पे देखे होइएगा कटिहार, ये ये वाला पार्ट जो है कटिहार है, सबसे पूर्वी जो है कटिहार है।
अगला क्वेश्चन से कह रहा है कि बिहार का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था जब झारखंड साथ में था तब। अभी जो है बिहार का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल जो है, वर्तमान का क्षेत्रफल जो है चौरानवे एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। कह रहा है कि संसार का सर्वोत्तम खनिज अभ्रक प्राप्त होता है। तो देखिए संसार का जो है सबसे अधिक अभ्रक जो होता है वो हजारीबाग, गिरिडीह और कोडरमा से प्राप्त होता है और यहाँ से लगभग 80 प्रतिशत अभ्रक जो है ये प्राप्त होता है। आप इसको ध्यान में रखिएगा, हजारीबाग, कोडरमा और गिरिडीह। तो इसके अंदर नहीं दिया हुआ है, केवल दो ऑप्शन होंगे और यहाँ से जो है सबसे अधिक अभ्रक प्राप्त होता है। बिहार का तराई प्रदेश विस्तृत है। तो बिहार का जो तराई प्रदेश विस्तृत है, आप देखे होंगे जो नेपाल से जो सीमा लगा हुआ है वही तराई प्रदेश होता है। तो ये भारत नेपाल के सीमा के समानांतर है। और यहाँ पे आपको कुछ हम बताना चाहते हैं जो डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है और यहीं से क्वेश्चन वो आया था। आप देखिए यहाँ पे कह रहा है कि बिहार का जो तराई प्रदेश है वो भारत नेपाल सीमा के समानांतर विस्तृत है और बिहार राज्य से के नेपाल से जो लगे जिलों जिला है इसमें जो है पश्चिमी चंपारण है, पूर्वी चंपारण है, सीतामढ़ी है, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, ये जो है तराई प्रदेश पतली पट्टी के रूप में विस्तृत है। जो हमारा ये बिहार है, जो हमारा इस टाइप का, इस टाइप का जो हमारा बिहार है, मान लीजिए इस टाइप का, तो ये जो हमारा पूरा नेपाल जो ऐसे बिहार से लगा हुआ है नेपाल, ये जो नेपाल है ये यहाँ से पश्चिमी चंपारण जिला इधर से स्टार्ट होता है, ये पूरा इस तरह चला जाता है, यूपी में भी कुछ नेपाल का भाग जाता है। तो ये जो है हमारा ये पश्चिमी चंपारण जिला है, ये हमारा पूर्वी चंपारण जिला है, ये हमारा जो है सीतामढ़ी जिला है, ये हमारा मधुबनी जिला है, ये हमारा जो है आपको सुपौल है, ये किशनगंज है और ये जो है नहीं ये अररिया है और ये किशनगंज है। इस तरह जो है हमारा जिला सटा हुआ है नेपाल से। तो आप इसको जो है याद कर लीजिएगा, इससे एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट रूप से पूछा गया है। बिहार की सुमेश्वर श्रेणी है, तो बिहार का जो सुमेश्वर श्रेणी है इन सबों से नहीं है। देखिए सुमेश्वर श्रेणी बिहार के अंदर जो है वो और शिवालिक श्रेणी का जो निर्माण है वो एक ही काल में हुआ है। वो काल कौन है? प्लीस्टोसिन काल, प्लीस्टोसिन काल में हुआ है। अतः यह जो है उपयुक्त तीनों पहाड़ी के अपेक्षाकृत जो है ये नवीनतम है, यानी न्यू है, नया है, इन सबों में नया है। मुंडा जनजाति अधिकांश बसी हुई है, तो ये झारखंड के अंदर बसा हुआ था, उस टाइम पे बिहार में था और अभी जो है झारखंड के अंदर सबसे अधिक मुंडा जनजाति है। और अगर हम लोग बंटवारा के बाद की बात करते हैं तो आप इसको ध्यान रखिएगा, इस डेट को 15 नवंबर ट्वेंटी दो हज़ार को झारखंड का निर्माण हुआ था, 15 नवंबर 2000 को।
और अगर हम लोग बात करते हैं मुंडा जन मुंडा जनजाति का, तो ये बिहार में पांचवी सबसे बड़ी जनसंख्या वाला जनजाति है मुंडा जनजाति। पांचवी सबसे बड़ी जनसंख्या वाला जनजाति है मुंडा जनजाति। अगर हम लोग बात करते हैं झारखंड के अंदर, तो ये झारखंड में तीसरी तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है मुंडा जनजाति। क्वेश्चन पूछ रहा है कि बिहार से होकर जाने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग है, तो देखिए ये जो डाटा है ये पूरा चेंज हो चुका है, अप्रॉक्स नियर अबाउट तो कुछ चेंज हो चुका है। तो इसमें जो है 27 ई डब्ल्यू इकतीस तैंतीस दो सौ इकतीस तीन सौ सत्ताईस दो सौ सत्ताईस बाईस एक सौ बीस उन्नीस जी क्यू आदि जो है ये बिहार से राष्ट्रीय राजमार्ग जो है ये गुजरती है, ठीक है। और बिहार के अंदर जो है राष्ट्रीय राजमार्ग की जो लंबाई है वो है उनसठ सौ चालीस किलोमीटर। अगर हम लोग बात कर लेते हैं सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग का बिहार के अंदर, तो ये सत्ताईस ई डब्ल्यू जो है ये सबसे लंबा, मतलब ईस्ट वेस्ट सत्ताईस ईस्ट वेस्ट जो है ये सबसे लंबा राजमार्ग है और ये है चार सौ सत्तासी किलोमीटर। बिहार में राष्ट्रीय मार्गों की कुल लंबाई है, देखिए क्वेश्चन पूछ ही दिया ना, तो चार सौ सत्तासी किलोमीटर, आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। सॉरी ये तो इसका है, अगर हम लोग कुल लंबाई की यहाँ पे बात कर रहा है, कुल लंबाई की बात कर रहा है तो उनसठ सौ चालीस किलोमीटर यहाँ पे हो जाएगा, उनसठ सौ चालीस किलोमीटर जो है बिहार के अंदर कुल नेशनल हाईवे की लंबाई है। छोटा नागपुर के जंगल है, छोटा नागपुर का जो जंगल है ये सावना और पतझड़ वाले जंगल है। आइए थोड़ा हम लोग इसका डिस्क्रिप्शन की तरफ देख लेते हैं। छोटा नागपुर के जंगल जो मुख्यतः जो है ये पर्णपाती वनस्पति पाई जाती है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। पर्णपाती वनस्पतियां जो है ये कहाँ पाई जाती है? छोटा नागपुर के जंगल में पाई जाती है। और ये पर्णपाती वनस्पति जो है ये कौन कौन से हैं, तो आप इसको भी ध्यान रखिएगा। महुआ, खैर, सेमल, शीशम, आम, बरगद, ये सब जो है ये प्रमुख है, ठीक है। तो आप इसको भी ध्यान में रखिएगा क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है। महुआ, खैर, सेमल, शीशम, आम, बरगद, ये सब जो है पर्णपाती वनस्पतियां हैं। और यहाँ जो है सवाना प्रकार के वन भी पाए जाते हैं। कहाँ? छोटा नागपुर के जंगल में। किस प्रकार के? सवाना, सवाना प्रकार के वन भी पाए जाते हैं। घास भूमियों, झाड़ियों स्थित क्षेत्र में यत्र तत्र वृक्षों की उपस्थिति सवाना प्रकार के वन की विशेषता है। अगला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि बिहार में भारी मशीन निर्माण प्लांट स्थित है, तो ये रांची में है। आप इसको ध्यान में रखिएगा, सिर्फ आप इतना याद कर लिए लीजिए कि बिहार में जो है भारी मशीन का निर्माण प्लांट जो है वो रांची में है, यानी हैवी इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो है वो कहाँ है? ये रांची में है। अगला जो क्वेश्चन है, टाटा लौह इस्पात कारखाने में जो लौह अयस्क है इसकी पूर्ति होती है, तो लौह अयस्क की जो पूर्ति होती है ये सिंहभूम जिले से पूर्ति होती है।
टाटा का जो लौह इस्पात कारखाना है टाटा के अंदर, और इसमें जो लौह अयस्क की पूर्ति होती है वो सिंहभूम जिले से होती है। निम्नलिखित में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो पश्चिमी चंपारण। वर्तमान में बिहार का एकमात्र, आप इसको याद कर लीजिएगा, एकमात्र कह रहा है यहाँ पे राष्ट्रीय पार्क जो है वो है वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य। और ये वाल्मीकि नंबर वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य कहाँ है? ये पश्चिमी चंपारण में अवस्थित है। बिहार का कौन सा शहर जो है ये वन्य जीव अभ्यारण्य यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और राष्ट्रीय पार्क के लिए प्रसिद्ध है? तो ये उस टाइम का क्वेश्चन है, ट्वेंटी ट्वेंटी सॉरी दो हज़ार का क्वेश्चन है, जिस समय जो है बिहार और झारखंड शामिल था एक साथ। तो उस समय जो है ये हजारीबाग में वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये राष्ट्रीय पार्क दोनों थे। वर्तमान में हजारीबाग जो है ये झारखंड राज्य में है और इसके ऑप्शन अगर देखा जाए तो ये हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? तो मुंगेर में जो है ये भीम बांध स्थित है। और आइए हम लोग भीम बांध के बारे में देख लेते हैं। भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में बिहार के मुंगेर जिला में हुआ था। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा कि भीम बांध भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये मुंगेर जिला में स्थित है और इसकी जो है कुल क्षेत्रफल है छः सौ इक्यासी पॉइंट नाइन नाइन वर्ग किलोमीटर है। अगर हम लोग दिए गए अन्य विकल्प विकल्पों की बात करते हैं तो वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये पश्चिमी चंपारण में है, गौतम बुद्ध पक्षी अभ्यारण्य जो है ये गया जिला में है और राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये नालंदा जिला में है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान बिहार में वन्य जीव के लिए प्रसिद्ध है? तो वन्य जीव के लिए जो प्रसिद्ध है वो है बोध गया। अभी आपने देखा होगा कि गौतम बुद्ध पक्षी अभ्यारण्य जो है ये कहाँ है? गया में है। कोयले पर चलने वाली तीन थर्मल पावर स्टेशन जो बिहार में स्थित है इस प्रकार है। देखिए ये उस समय का क्वेश्चन है जिस समय दोनों कंबाइंड था, तो उस समय बोकारो, चंद्रपुर और संताल डी था। लेकिन अभी जो है वर्तमान में, सॉरी अभी जो है वर्तमान में बिहार के अंदर जो है बरौनी, बाढ़ और कहलगांव जो है ये कोयला आधारित थर्मल पावर स्टेशन है, यानी एनटीपीसी के द्वारा ये संचालित किया जाता है और ये 2022 के पेपर में भी पूछा गया है। बिहार के मैथन उत्पादन करता है, ये मैथन जो है, ये मैथन जो है ये क्या उत्पादन करता है? तो ये जल शक्ति उत्पादन करता है, यानी बिजली बनाता है, ये जल से बिजली बनाता है मैथन उत्पादन। आइए हम लोग देख लेते हैं मैथन डैम। मैथन डैम का निर्माण जो है ये दामोदर की सहायक नदी जो है बराकर नदी पे किया गया है। मैथन डैम का निर्माण जो है दामोदर की सहायक नदी है बराकर नदी पे किया गया है और यहाँ पर जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई है। किसकी? जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई है। अगर हम लोग मैथन बांध की बात करते हैं ना, मैथन बांध की बात कर बात करते हैं तो ये झारखंड के धनबाद जिला में है और मैथन जल विद्युत स्टेशन की बात करते हैं तो ये पश्चिम बंगाल में है। मान लीजिए ये कोई रास्ता होगा तो यहाँ से ये बॉर्डर लग जाता होगा, इधर हो गया पश्चिम बंगाल, सॉरी ये ये झारखंड हो गया, ये झारखंड हो जाता होगा और यहाँ से पश्चिम बंगाल है। तो यहीं पे जो है मैथन जल विद्युत स्टेशन होगा, यहाँ पे मैथन जल विद्युत स्टेशन होगा और यहाँ पे बांध होगा ये, तो बस यही बॉर्डर हो गया। ऐसा कुछ समझ जाइए। पुराना बिहार का कितना प्रतिशत जमीन लेकर झारखंड राज्य बना था? तो इसमें जो है तीन चार बात आपको याद रखना है। पहला बात कि 15 नवंबर 2000 को नया राज्य झारखंड का निर्माण किया गया था और ये जो है उनहत्तर हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर पे झारखंड जो है फैला हुआ है, जो कितना है 45.84% जमीन लेकर ये झारखंड राज्य बना था। और बिहार जो है ये चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर पे फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि झारखंड बनने के पश्चात बिहार में लगभग कितने जिले रह गए थे? तो बिहार के अंदर जो है सैंतीस जिले रह गया था झारखंड बनने के पश्चात। टोटल जिला था पचपन, पचपन जिला था बिहार के अंदर, तो सैंतीस जिले जो थे वो बिहार के अंदर रह गए थे और अठारह जिला जो है ये झारखंड के अंदर चला गया था। तो सैंतीस जिला बिहार के अंदर रह गया, लेकिन वर्तमान में जो है बिहार के अंदर अड़तीसवां अड़तीस जिला है। तो अड़तीसवां जिला कौन है? तो वो है अरवल। अरवल कब जिला बना था? तो ये अगस्त दो हज़ार एक, एक में जहानाबाद को विभाजित करके जिला बनाया गया था। तो अरवल जिला कब बना था? जहानाबाद को विभाजित करके अगस्त 2001 में। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार की सिंचाई क्षमता अंततः कितनी है? तो इस, इस डाटा को हम नहीं याद करेंगे, हम याद करेंगे इस डाटा को। देखिए यहाँ पे जो है वर्तमान 2020-21 में बिहार में लगभग जो है 81.9 लाख हेक्टेयर जो है सिंचित क्षमता है बिहार के, और संभावित क्षमता जो है 117.54 लाख हेक्टेयर है। तो आप इस डाटा को आप याद रखिएगा, ठीक है। कह रहा है कि मुड़ी जाना जाता है, तो मुड़ी जो है ये एल्युमिनियम प्लांट है मुड़ी में, ये मुड़ी में, मुड़ी के अंदर जो है ये हिंडाल्को का एल्युमिनियम प्लांट है और वर्तमान में ये मुड़ी जो है झारखंड राज्य में है। उस समय जो था बिहार के कंबाइंड था। कौन सा प्रमुख उद्योग जो है मुड़ी में स्थापित है? तो मुड़ी में जो है ये एल्युमिनियम प्लांट है, किसका? हिंडाल्को का, हिंडाल्को का। अगला क्वेश्चन है, पटना का स्थानीय समय है। पटना का जो स्थानीय समय है, जो भारत का समय है, भारत का, तो उससे जो है आगे है पटना का स्थानीय समय। ऐसा क्यों है? तो देखिए जो भारत का समय है वो साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पे हम लोग कैलकुलेट करते हैं, भारत के जो टाइम है उसको हम लोग साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पे कैलकुलेट करते हैं, जो प्रयागराज और मिर्जापुर से होते हुए गुजरता है। अगर हम लोग बात कर लेते हैं, है ना, यहीं पे पटना के समय का, तो ये पटना का जो समय हम लोग निर्धारित करते हैं ये पचासी डिग्री तेरह मिनट पूर्वी देशांतर पर पटना अवस्थित है। तो इसीलिए जो है ये साढ़े बिरासी डिग्री से ये ज़्यादा है, तो इसीलिए जो है पटना का समय जो है जो हमारे भारत का समय है इससे आगे है। और अगर हम लोग बात करते हैं ग्रीनविच मीन टाइम की, तो इससे जो है ये भारत का समय जो है, भारत का समय साढ़े पाँच घंटा आगे है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि जुलाई 2018 तक पटना जिला बिहार के कितने जिलों से सीमाबद्ध था? तो ये जो है नौ जिला से सीमाबद्ध है। पटना जिला जो है नौ जिला से सीमाबद्ध है। और पटना जिला की सीमा जो है कौन कौन लगाता है? भोजपुर, सारण, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, लखीसराय, नालंदा, जहानाबाद, अरवल जिला से संबंध है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार में कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत भाग जो है ये सिंचित है? तो अभी आपने ऊपर देखा होगा डाटा, और ये डाटा जो है ये पुराना दिया हुआ है, तो अभी आपने ऊपर जो डाटा देखा होगा आप उसी डाटा को ध्यान में रखिएगा। कह रहा है कि पूर्व में, कह रहा है कि पूर्व में बंगाल का दुख यानी सैरो ऑफ बंगाल कही जाने वाली बिहार से उद्गम होने वाली नदी है। तो देखिए सैरो ऑफ बंगाल हम लोग कहते हैं दामोदर को, दामोदर जो को हम लोग क्या बोलते हैं, सैरो ऑफ बंगाल कहते हैं, यानी बंगाल का दुख दामोदर को कहते हैं। और दामोदर का उद्गम जो है झारखंड के लतेहार से होता है। कहाँ से होता है? झारखंड के लतेहार से इसका उद्गम स्थल है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार में उत्पादन की दृष्टि से चावल के बाद दूसरी फसल क्या है? तो चावल के बाद जो है आप इस डाटा को ध्यान में रखिएगा, ये जो डाटा है काफी इंपॉर्टेंट है। आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार जो है ये हमारा उत्पादन जो है कुछ इस प्रकार है। कुल खाद्यान्न जो है 179.52 लाख टन है। जो हमारा कुल खाद्यान्न है वो कितना है? 179.52 लाख टन है, यानी बिहार का ये कुल खाद्यान्न है, जिसके अंदर जो है चावल जो है इतना हजार टन है और गेहूं जो है इतना हजार टन है, यानी नंबर वन पे चावल है, नंबर टू पे गेहूं है, नंबर तीन पे जो है मक्का है। और अगर हम लोग बात कर लेते हैं मक्का, मक्का उत्पादन के लिए वर्ष 2016 में कृषि कर्मण पुरस्कार बिहार को दिया गया था। किसके लिए? मक्का उत्पादन के लिए। और चना का उत्पादन में बिहार जो है चौथे नंबर पे है। ठीक है, अगर हम लोग ये जो हमारा बिहार का सीरियल नंबर है, ये बिहार के, सिर्फ बिहार के लिए, आउट ऑफ बिहार के लिए ये डाटा फिर इस्तेमाल नहीं होगा। अगर हम लोग बात करते हैं, मतलब ये जो नंबरिंग है ये इस्तेमाल नहीं होगा।
अगर हम लोग बात करते हैं कृषि कर्मण पुरस्कार की, तो बिहार को दो बार मिला था कृषि कर्मण पुरस्कार। एक बार 2016 में मक्का उत्पादन के लिए मिला था और दूसरी बार जो मिला था कृषि कर्मण पुरस्कार जो है ये 2020 में मिला था। 2020 में 2 जनवरी 2020 को मिला था मक्का और गेहूं के उत्पादन के लिए। मक्का और गेहूं के उत्पादन एवं उत्पादकता में उपलब्धि के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया था। बिहार में मुख्य खाद्यान्न फसल है, तो बिहार अभी हम हम लोग बात किए हैं चावल, गेहूं और मक्का। आप इसको ध्यान में रखिएगा, चावल, गेहूं और मक्का जो है। बिहार में कृषि का स्वरूप क्या है, तो आत्मनिर्भर है। हमारा कृषि जो है, हम तो कृषि के ऊपर डिपेंड है ना, तो सरकारी नौकरी के ऊपर डिपेंड है, है ना। तो कृषि हमारा क्या है, आत्मनिर्भर है। तो ये सिर्फ हो जाएगा आपका, ये केवल चार हो जाएगा। इनमें से कौन सा सत्य है? देखिए अगर हम लोग सत्य की बात करते हैं तो बिहार में, ये उस टाइम का क्वेश्चन है, उस टाइम के हिसाब से अगर हम लोग सत्य की बात करते हैं तो अलग क्वेश्चन हो जाएगा, लेकिन अभी के हिसाब से बात करते हैं तो ये इसमें से कोई भी सत्य नहीं है, क्योंकि बिहार में कोयले और अभ्रक का मुख्य उत्पादक रहा है, तो ये बात गलत है। बिहार में कोयला का उत्पादन जो है अभी कुछ नहीं हो रहा है, शून्य है। अभ्रक के उत्पादन में भी हाथ ढीला ही है बिहार का। अगर हम लोग बिहार की बात करते हैं तो बिहार को उड़ीसा से 1911 में अलग किया गया था, तो ये बात गलत है, ये 1936 में अलग हुआ था। उड़ीसा जो है बिहार से 1936 में अलग हुआ था। झारखंड राज्य बनने के बाद बिहार की सीमा उड़ीसा से लगती है। भैया बिहार की सीमा तो है सिर्फ तीन स्टेट से लगती है, इधर जो लगती है यूपी से लगती है, इधर लगती है वेस्ट बंगाल से लगती है, और इधर जो लगती है वो झारखंड से लगती है। तो ये तीन स्टेट से लगती है और ऊपर जो लगती है वो नेपाल से लगती है। तो ये चार मतलब तीन स्टेट और एक कंट्री से बिहार का सीमा जो है लगता है, तो ये भी गलत है, ये गलत, ये गलत, ये गलत। विधान में एक सदनीय विधान पालिका है, तो ये भी गलत। विधान बिहार में जो है क्या है, दो सदनीय, एक है विधानसभा और विधान परिषद है, तो उसी को यहाँ पे दिया गया है, आप एक बार इसको पढ़ लीजिएगा। पलामू रांची किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए पलामू रांची जो, सॉरी पलामू जो है ये है लौह अयस्क और आपको मैग्नीज के लिए, मैग्नीज के सॉरी बॉक्साइट के लिए, लौह अयस्क और बॉक्साइट के लिए जो है ये पलामू जो है, पलामू ये फेमस है लौह अयस्क और बॉक्साइट के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं बॉक्साइट है और लौह अयस्क, लौह अयस्क, लौह अयस्क और बॉक्साइट के लिए ये पलामू जो है ये फेमस है। देश में कुल खनिज उत्पादन का कितना प्रतिशत बिहार से प्राप्त होता है? तो अगर हम लोग उस समय की बात करते हैं तब की बात है, लेकिन अगर अभी की बात करते हैं तो कुल कुल खनिजों का बिहार का हिस्सा जो है तीन प्रतिशत है। ठीक है, अभी की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तब की बात है कि बिहार का जो खनिज का हिस्सा है, है ना, पार्टिसिपेशन है, यानी तीन परसेंट है बस।
देश में कच्चे तांबे के उत्पादन में बिहार का क्या स्थान है? कच्चा तांबा का जो उत्पादन होता है उसमें बिहार का क्या स्थान है? तो वर्तमान में तांबा बिहार के अंदर उत्पादन नहीं होता है, बस आप इसको ध्यान में रखिए, तांबा जो है बिहार में उत्पादन नहीं होता। अब आप मुझे कमेंट्स लिखकर बताइए कि तांबा का उत्पादन कहाँ सबसे अधिक हो रहा है अभी, किस स्टेट में। निम्न में से कौन या कौन से खनिज बिहार में मिलते हैं? तो बिहार के अंदर जो है, अगर हम लोग बात करते हैं अभी के बिहार का, प्रेजेंट बिहार का, तो बिहार में जो है वर्तमान में उत्पादित होने वाले जो खनिज है, लाइमस्टोन है, अबरख है, पाइराइट है, क्वार्ट्ज है और एस्टीराइट है। आप इसको याद कर लीजिएगा। खनिज और जिले को जोड़े में कौन सा जोड़ा जो है ये सही है? तो ये क्वेश्चन जो है ये 2020 का है, तो आप इसको जो है याद कर लीजिएगा। यहाँ पे कह रहा है कि देखिए जो कैमूर है, कैमूर, भभुआ, मुंगेर और रोहतास जिले में लाइमस्टोन पाया जाता है। लाइमस्टोन जो है किन जिलों में है? रोहतास, मुंगेर और कैमूर। अगर माइका की बात करते हैं तो ये नवादा जिला में है। अगर हम लोग क्वार्ट्ज की बात करते हैं तो लखीसराय जिला में, मुंगेर और नालंदा जिला में, सॉरी क्वार्ट्ज की बात करते हैं तो लखीसराय, मुंगेर और नालंदा जिला में पाया जाता है। अगर हम लोग लेड जिंक की बात करते हैं तो ये बांका और रोहतास में पाया जाता है, लेड जिंक, इसको आप याद कर लीजिएगा। अगर हम लोग इस इसके हिसाब से ऑप्शन अगर देखें तो लाइमस्टोन जो है ये कैमूर में पाया जाता है। लाइमस्टोन कैमूर, मुंगेर और रोहतास में लाइमस्टोन जो है ये पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र का वनाक्षेत्रित प्रतिशत है लगभग। तो देखिए अगर हम लोग अभी की बात करते हैं तो 7.84% पर वन है बिहार के अंदर। बिहार में लौह अयस्क प्राप्त होता है, तो बिहार के अंदर जो है लौह अयस्क जो है उस समय के हिसाब से सिंहभूम जिले से प्राप्त होता है। और अभी अगर हम लोग बात करते हैं तो बिहार में लौह अयस्क का उत्पादन जो है नहीं होता है। भारत में बिहार अग्रणी उत्पादक है, तो बिहार जो है किस चीज़ का अब मतलब अग्रणी उत्पादक है भारत के अंदर? तो चूना पत्थर का। इसके अंदर चूना पत्थर ऑप्शन है तो चूना पत्थर का। देखिए बिहार जो है चूना पत्थर का उत्पादन जो है बिहार में सर्वाधिक जो है चूना पत्थर का उत्पादन होता है। भारत में निम्नलिखित में से उत्पादन में बिहार का एकाधिकार है, तो पाइराइट में, पाइराइट में जो है बिहार का एकाधिकार है। ये जो है ये ट्रू है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा, मैंने भी चेक किया है इसको। बिहार के किस जिले में अबरख का भंडार जो है ये है, मतलब बिहार के किस जिले में अबरख का भंडार है? तो अबरख का भंडार जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं बिहार के नवादा जिले में अबरख का भंडार है, जो यहाँ पे आपको ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, इसीलिए ई हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि झारखंड का लौह अयस्क उत्पादन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जिला कौन सा है? तो सिंहभूम जिला जो है ये लौह अयस्क के उत्पादन में सर्वाधिक जिला महत्वपूर्ण जिला है। उद्योग और स्थानों को निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो देखिए ऑयल रिफाइनरी क्या है, बरौनी में है ना, बरौनी में है। सीमेंट अभी हमने बताया था आपको बंजारी, आपको यहाँ पे देखिए क्वेश्चन भी पूछ लिया है ना डायरेक्ट, सीमेंट जो है बंजारी में है तो ये भी सही है, ये भी सही है। फर्टिलाइजर की बात करते हैं तो ये भौराही में है तो ये भी सही है। रेल डिब्बा और अभियांत्रिक की बात करते हैं तो ये भागलपुर नहीं होकर मुजफ्फरपुर और मोकामा में है। यहाँ पे देख लीजिए रेल डिब्बा जो है, रेल डिब्बा और अभियांत्रिक उद्योग जो है ये मुजफ्फरपुर और मोकामा में है, बाकी सब सही है। बिहार राज्य अवस्थित है, अगर हम लोग देशांतर की बात करते हैं, लॉन्गिट्यूड की बात कर रहे हैं, तब यहाँ पे हम लोग देशांतरीय विस्तार की बात कर रहे हैं यानी लॉन्गिट्यूड की बात कर रहे हैं, तो बिहार जो है ये 83 डिग्री 19 मिनट और 50 सेकेंड पूर्व से 88 डिग्री 17 मिनट और 40 सेकेंड पूर्व देशांतर में के मध्य जो है ये स्थित है। ये हो गया पूर्व देशांतर के मध्य स्थित है। अगर हम लोग अक्षांशीय विस्तार की बात करते हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिए अक्षांशीय विस्तार जो है 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकेंड से लेकर और ये है 27 डिग्री 31 मिनट, इधर नहीं दिखाई दे रहा होगा, 27 डिग्री 31 मिनट और 15 सेकेंड, इसके और इसके बीच में जो है ये अक्षांशीय विस्तार है। तो आप इस दोनों को ध्यान में रखिएगा एक बार। अगला जो है कह रहा है कि बिहार की सीमा से लगने वाले भारत के राज्यों की संख्या कितना है? तो मैंने ऊपर आपको बताया था ये तीन है, और ये तीन कौन कौन सा है? उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड है। बिहार में दामोदर प्रवाहित होती है, तो देखिए एक जो जिस समय यह क्वेश्चन पूछा गया था दोनों बिहार और झारखंड कंबाइंड था, तो उस समय की बात है, ये भ्रंश घाटी में होती है, लेकिन यहाँ पे इस क्वेश्चन पे बंटवारा के बाद से कोई असर नहीं पड़ा है। तो आप देख सकते हैं दामोदर अभी भी प्रवाहित जो होती है ये भ्रंश घाटी में ही होती है, और इसी को बंगाल का शोक कहते हैं। दामोदर को हम लोग क्या बोलते हैं? बंगाल का शोक कहते हैं। और इसका जो उद्भव है यह छोटा नागपुर के पठार से होता है और एक भ्रंश घाटी से प्रवाहित होती है। निम्नलिखित नदियों में से कौन बिहार में गंगा से मिलती है? तो देखिए गंडक भी मिलती है, सोन भी मिलती है, घाघरा भी मिलता है, पुनपुन भी मिलता है। अब ये सब कहाँ कहाँ मिलता है, आइए हम लोग इसको फटाफट देख लेते हैं। गंडक जो है ये पहलेजा घाट के पास मिलता है, पहलेजा घाट यानी पटना नामक स्थान के निकट। और घाघरा जो है मतलब घाघर कह लीजिए, घाघर घाघरा कह लीजिए, सरयू कह लीजिए, ये रेविलगंज सारण के निकट मिलता है। सोन की बात करते हैं तो सोन पटना के निकट मिलता है और पुनपुन जो है ये फतुहा के निकट मिलता है। ठीक है, किस में मिलता है? तो गंगा में मिलता है। आप इसको याद कर लीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है। एक बार हम और बता देते हैं, गंडक जो है ये पहलेजा घाट घाघर जो है यानी रेविलगंज, सोन जो है पटना और पुनपुन जो है फतुआ के पास गंगा में मिलती है। बिहार का पहला रामसर स्थल जो है ये कौन सा है? तो बिहार का जो पहला रामसर स्थल है ये है कांवर झील। और ये कांवर झील है कहाँ? का देखिए कांवर ताल या फिर कांवर झील इसको बोलते हैं। ये बिहार का पहला रामसर स्थल है जो जुलाई दो ट्वेंटी ट्वेंटी में इसको घोषित किया गया था। और ये झील जो है ये बेगूसराय में है। कौन सा कांवर झील जो है कहाँ है? ये बेगूसराय जिले में स्थित है। और भारत में जो है तेरह अगस्त तेरह अगस्त 2022 तक टोटल जो है पचहत्तर रामसर साइट हो चुके हैं। ठीक है, रामसर अर्धभूमि स्थल जो है टोटल पचहत्तर है तेरह अगस्त 2022 तक। आप इसको ध्यान में रखिएगा एक बार। छोटा नागपुर और इसको नहीं, छोटा नागपुर में प्रारंभिक स्तर पर अर्थव्यवस्था आधारित थी। तो देखिए छोटा नागपुर जो है ये वनों के ऊपर आधारित था। अगला क्वेश्चन है, सत्रहवीं शताब्दी में बिहार में सोने की खानें कहाँ स्थित थी? तो देखिए रा, राल्फ फिच के अनुसार जो है, राल्फ फिच के अनुसार पटना में जो है सोना के खान था। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से बिहार के कौन से जिले में कुछ इलाके में पश्चिमी बंगाल को दिए गए थे, यानी बिहार का कुछ इलाका जो है ये पश्चिम बंगाल को दिया गया था। तो ये जिला कौन कौन सा है? पूर्णिया और मानभूम। पूर्णिया और मानभूम का कुछ भाग जो है ये पश्चिम बंगाल को दिया गया था। जो पुरुलिया का अधिकांश भाग दिया गया था ये मानभूम जिले में स्थित है पुरुलिया, और यहाँ पे जो है पूर्णिया का कुछ भाग जो है पश्चिम बंगाल को दिया गया था। बिहार में जंगल फैले हुए हैं, तो हम लोग ये स्थिति रिपोर्ट देख लेंगे 2021 का, और इसके अंदर जो है बिहार के अंदर जो है जंगल कहाँ तक फैले हुए हैं, तिहत्तर सौ अस्सी पॉइंट सेवन नाइन वर्ग किलोमीटर, जो आपको उसमें नहीं दिया हुआ है, यानी सेवन पॉइंट एट फोर परसेंट यानी कुल क्षेत्रफल पर वनाक्षित है, यानी जंगल फैले हुए हैं। बिहार के क्षेत्र में, बिहार में क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में कुल वन क्षेत्र है तो सेवन पॉइंट एट फोर परसेंट है, जो इसमें नहीं दिया हुआ है। एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडू जो है ये किस जगह पे है? तो हुंडू जो है ये रांची में है। हुंडू कहाँ है? ये रांची में है और ये स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है हुंडू जलप्रपात। बिहार का अधिकांश क्षेत्र आच्छादित है, तो बिहार में जो सबसे अधिक, अभी आपने ऊपर में पढ़ा होगा कि सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो ये कच्छारी मिट्टी पाई जाती है, यानी कच्छारी मिट्टी को ही हम लोग दोमट मिट्टी कहते हैं। तो आप इसको भी ध्यान में रखिएगा, कच्छारी मिट्टी जो है या फिर दोमट मिट्टी जो है बिहार के अंदर जो है सबसे अधिक पाई जाती है।
बिहार की सस्य गहनता कितनी है? तो बिहार की जो है सस्य गहनता 144 परसेंट है अभी के हिसाब से। आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार जो है वर्ष 2019-20 में जो बिहार की सस्य गहनता है वो 144 प्रतिशत है। आज़ादी के बाद बिहार में सिंचित क्षेत्र बढ़ा है लगभग कितना? तो देखिए अगर हम लोग वर्तमान की बात करते हैं 2020-21 में, तो अभी जो है सिंचित क्षेत्र जो है अभी मैंने ऊपर भी बताया था इक्यासी पॉइंट नाइन वन लाख हेक्टेयर है। तो आज़ादी के समय कितना था बिहार के अंदर? चार लाख हेक्टेयर था। तो अब आप समझ सकते हैं कितना बढ़ा है, तो 20 गुना बढ़ा है। 20 चौके अस्सी हो जाता है ना, तो 20 गुना बढ़ा है जो आपके ऑप्शन में नहीं है। बिहार में कृषि के अंतर्गत क्षेत्र हैं, तो अभी आपने पढ़ा था कि आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार जो है 2019-20 में 50.77 लाख हेक्टेयर जो है बिहार में कृषि क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो कृषि क्षेत्र के अंतर्गत कितना है? 50.77 लाख हेक्टेयर जो है बिहार में कृषि क्षेत्र के अंतर्गत आता है। बिहार में किस प्रकार के उद्योगों की प्रत्याशा और संभावनाएं हैं? तो देखिए बिहार के अंदर जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी मतलब इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का, यानी आईटी आईटी सेक्टर का, खाद्य प्रसंस्करण का, कृषि आधारित वस्त्र परिधान, चमड़ा आधारित उद्योग की प्रत्याशा और संभावनाएं जो है सबसे अधिक है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है इसके ऑप्शन हो जाएंगे कृषि आधारित। तो आप इसी के साथ जो है ये बिहार का भूगोल जो है यहीं पे 82 क्वेश्चंस डिटेल डिस्क्रिप्शन के साथ एंड होता है। और अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.